हेलो दोस्तों, Bloody Sunday यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है जय और आज मैं आपको डराने के लिए भूतों की बेहद ही खौफनाक और सच्ची कहानियां लेकर आया हूं, जिन्हें सुनने के बाद आपको यकीनन बहुत मजा आएगा। पहली कहानी मुझे अनुज मेहता जी ने भेजी है, तो आगे की कहानी मैं आपको उन्हीं के पॉइंट ऑफ व्यू से सुनाता हूँ। मेरा नाम अनुज मेहता है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात करीब पाँच साल पहले की है। पेशे से मैं ऑटो ड्राइवर हूँ। उस रात मैं ज़्यादा नशे के कारण ऑटो ठीक से नहीं चला पा रहा था, इसीलिए मैं सुनसान रास्ते पर अपने ऑटो के साथ मौजूद था। वहाँ मेरे अलावा ना तो कोई इंसान नज़र आ रहा था और ना ही मुझे उस वक्त वहाँ किसी की मौजूदगी चाहिए थी। ऑटो में बैठे बैठे ही मैं बीड़ी जलाकर पीने लगा। अभी मैं बीड़ी पी ही रहा था कि तभी मुझे एक आदमी सड़क पर जाता हुआ दिखाई दिया। मैंने उसे नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन थोड़ी ही देर में फिर वो आदमी मुझे सड़क पर दिखाई दिया, मगर अब वो मेरी तरफ बढ़ा चला आ रहा था। मुझे थोड़ा अजीब तो लगा, क्योंकि वो आदमी इधर उधर लहराते हुए मानो बेवड़े की तरह दिखाई पड़ रहा था। तभी अचानक अगले ही पल वो आदमी मेरे सामने आ गया। मैं कुछ बोलता कि तभी वो आदमी गुस्से से और अलग लहजे भरी आवाज में बोला कि मुझे तेरी बीड़ी चाहिए, बीड़ी दे दे और यहाँ से चला जा, वरना बहुत पछताएगा। उस आदमी की बात सुनकर मैंने चिढ़ते हुए कहा कि भिखारियों की तरह बीड़ी मांगता है और ऊपर से मुझे ज्ञान भी दे रहा है। बीड़ी तो मैं तुझे देने से रहा, चुपचाप चला जा, नहीं तो तू बहुत पछताएगा। मेरी बात सुन के वो आदमी वापस जाने लगा। इसी बीच मैं दूसरी बीड़ी जलाकर पीने लगा। बीड़ी का पहला कस मैंने भरा ही था कि तभी फिर वो आदमी वापस मेरे सामने आ गया। मगर इस बार जब मेरी नज़र उसके चेहरे पर पड़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। अब उसका चेहरा पूरा बदल चुका था और वो प्रेत अपने असली रूप में आ चुका था। उसे देख के मैं तो डर से कांपने लगा, लेकिन तभी उस प्रेत ने मेरी गर्दन पकड़ ली और मुझे ऑटो से बाहर खींच लिया। फिर वो प्रेत मुझे घसीटते हुए न जाने कहाँ ले जाने लगा। मैं पहले से ही काफी डरा हुआ था और अब तो मैं रोने बिलखने लगा, लेकिन वहां मेरी चीख पुकार सुनने वाला कोई भी नहीं था। तभी वो प्रेत मुझे घसीटते हुए एक कब्र के पास ले गया।
वो कब्र खुली हुई थी। मेरा मतलब उसके अंदर पड़े अनगिनत कंकालों को मैं साफ देख पा रहा था। जाहिर था कि वो कंकाल मेरी ही तरह किसी अभागे इंसान के थे जो बदकिस्मती से इस प्रेत की चपेट में आ गए होंगे। वो प्रेत मेरा मांस फाड़ने लगा और भारी आवाज में बोला कि अगर तू बीड़ी दे देता तो तेरी मौत इतनी भयानक नहीं होती। उस प्रेत की बात सुनकर मैंने दबी आवाज में गिड़गिड़ाते हुए कहा कि बीड़ी क्या, मैं तुम्हें बीड़ी का पूरा एक बंडल दे सकता हूं, कृपा करके मुझे छोड़ दो। मेरी बात सुनकर उस प्रेत ने मुझे कब्र से दूर फेंक दिया और तुरंत उसे बीड़ी देने को कहा। मैंने भी बिना वक्त गंवाए जल्दी से बीड़ी का बंडल अपनी जेब से बाहर निकाला और उस प्रेत को दे दिया। बीड़ी का बंडल मिलते ही वो प्रेत हवा में ओझल हो गया। उस प्रेत के गायब होते ही मेरी जान लौटी और मैंने राहत की सांस ली। फिर एक पल की देर किए बिना मैं सरपट वहां से भागा और अपना ऑटो लेकर फौरन वहां से दूर निकल गया। फिर कभी दोबारा मैं उस प्रेतवाधित इलाके में नहीं गया। आज भी इस घटना को याद करके मेरे पसीने छूट जाते हैं। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। दूसरी कहानी हमें सम्राट सक्सेना जी ने भेजी है, तो आगे की कहानी मैं आपको उन्हीं के पॉइंट ऑफ व्यू से सुनाता हूँ। मेरा नाम सम्राट सक्सेना है। मैं असम के लखीमपुर जिले का रहने वाला हूँ। ये बात करीब चार साल पहले की है। मैं देर रात घर लौट रहा था। रास्ता बिल्कुल सुनसान था और चारों तरफ पसरी खामोशी ने मुझे बाइक तेज चलाने पर मजबूर कर दिया। अभी मैं कुछ दूर और आगे निकला ही था कि तभी एक औरत मेरे सामने आ गई। उस औरत का चेहरा बिल्कुल सपाट था और उसके बाल बिखरे हुए थे। जाहिर था कि वो औरत नहीं बल्कि भयानक आत्मा थी। उस औरत के करीब पहुंचने से पहले ही मैंने बाइक को यू टर्न लिया और तेजी से वहां से भागा। रास्ते पर पीछे की तरफ लौटते हुए जब मेरी नज़र बाइक के साइड मिरर में पड़ी तो वो भयानक आत्मा मेरी गाड़ी का पीछा मेरी गाड़ी की रफ्तार से भी तेजी से कर रही थी। जाहिर था कि वो कुछ ही पलों में मुझे अपनी चपेट में लेने वाली थी। मैं मन ही मन भगवान को याद करने लगा और बाइक को और भी तेजी से भगाने लगा।
और फिर मैं तब तक नहीं रुका जब तक कि मैं अपने घर नहीं पहुंच गया। घर पहुंचकर मैं सीधा अपने कमरे में चला गया और बिना खाना खाए ही डरा सहमा बिस्तर पर सोने के लिए लेट गया। फिर कब मुझे नींद आ गई मुझे पता ही नहीं चला। फिर सोते हुए तकरीबन आधी रात दो ढाई बजे के आसपास मुझे अपना शरीर बहुत भारी महसूस हुआ। झटपटाहट में मैंने अपनी आंखें खोली तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि मैंने देखा वो भयानक आत्मा मेरे ऊपर बैठी मेरा गला दबा रही थी। कुछ ही पलों में मेरा दम घुटने लगा और मैं भयानक तरीके से चीखने चिल्लाने लगा, मगर मेरी चीख पुकार का उस भयानक आत्मा पर कोई फर्क पड़ता मुझे दिखाई नहीं दे रहा था। और तभी वो भयानक आत्मा मुझे घसीटने लगी और उसने मुझे उठाकर बेड से नीचे पटक दिया। मैं दर्द से कराह उठा और बजरंगबली बाबा को याद करने लगा। मुझे जितने भी हनुमान चालीसा याद थे मैं उसे जोर जोर से दोहराने लगा। मेरे ऐसा करते ही वो भयानक आत्मा मुझसे दूर जाकर खड़ी हो गई। लिहाजा मैं और तेजी से हनुमान चालीसा पढ़ने लगा और तभी मेरे देखते ही देखते वो भयानक आत्मा धुआं बनकर कमरे की खिड़की से बाहर निकल गई। लेकिन मैंने तब भी राहत की सांस नहीं ली और सुबह होने तक हनुमान चालीसा पढ़ता रहा। सुबह हुई तो मैं फौरन पीर बाबा के दरगाह पहुंचा, जहां पीर बाबा को मैंने अपनी सारी आप बीती बताई। तब पीर बाबा ने मेरी गर्दन पर ताबीज बांधा और कहा कि उस आत्मा का प्रकोप सात दिनों तक तुम्हारे ऊपर रहेगा। इन सात दिनों में वो तुम्हें पाने का हर संभव प्रयास करेगी, इसीलिए अगले सात दिनों तक तुम हर रात सोने से पहले हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना और ये ताबीज जब तक तुम्हारी गर्दन पर रहेगा तब तक कोई बुरी आत्मा तुम्हारे करीब नहीं आ पाएगी। लेकिन अगर तुमने हनुमान चालीसा का पाठ नहीं किया तो अगले सात दिनों में वो आत्मा किसी और तरीके से तुम्हें नुकसान पहुंचा सकती है। पीर बाबा की बात सुनकर मैं सकते में आ गया और अगले सात दिनों तक मैंने ठीक वैसा ही किया जैसा कि पीर बाबा ने मुझे करने के लिए कहा था। और यकीन मानिए दोस्तों, फिर कभी मेरा सामना उस भयानक आत्मा से नहीं हुआ। पीर बाबा का दिया वो ताबीज आज भी मेरी गर्दन पर बंधा हुआ है इस घटना को याद करके मैं आज भी सहम जाता हूँ। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम सौरभ द्विवेदी है। मैं जो बात आपको बताने जा रहा हूँ, ये कोई मनगढ़ंत किस्सा नहीं, बल्कि मेरे साथ हुआ एक सच्चा वाक्य है। मैं भूत प्रेतों पर पहले कभी विश्वास नहीं करता था। कहते हैं जिन चीज़ों में हमें विश्वास नहीं होता, प्रकृति हमें उनसे मिलाने की योजनाएं बनाने लगती है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। दरअसल मैं देर रात अपने ऑफिस से वापस घर आ रहा था। वापस लौटने में मुझे रात कुछ ज़्यादा ही हो गई थी। मेरे घर से दो किलोमीटर पहले एक पुराना शमशान घाट है। देर रात उस रास्ते से जाने में भी मुझे कभी कोई हिचकिचाहट नहीं हुई। उस रात भी जब मैं शमशान घाट के सामने से गुजर रहा था तो मुझे एक चिता जलती हुई दिखाई दी। ये देख के मैं हैरान हो गया, क्योंकि वो शमशान घाट तो अब बंद किया जा चुका था। मेरा मतलब अब वहाँ किसी का दाह संस्कार नहीं किया जाता था। तो ऐसे में उस बंद पड़े शमशान घाट पर जलती हुई चिता को देखकर मैंने कार की रफ्तार धीमी की। कार रोककर मैं बाहर जाकर देखने ही वाला था कि तभी मैंने एक भयानक नज़ारा देखा। मैंने देखा कि मेरे कार के रोकते ही उस चिता से एक जलता हुआ मुर्दा उठ खड़ा हुआ और भयानक तरीके से चीखता हुआ मेरी तरफ आने लगा। ये देख के मैं तो कार में ही बैठे हुए जोरों से चीखने चिल्लाने लगा। पलक झपकते ही वो जलता हुआ मुर्दा मेरी कार के सामने आ गया और भयानक तरीके से अट्टहास करने लगा। किसी जलती हुई लाश को ठहाके लगा लगाकर हंसता हुआ देखकर किसी का भी दिल बाहर आ जाए। मैंने कांपते हाथों से कार को स्टार्ट किया और वहां से बड़ी ही तेजी के साथ निकला। जलता हुआ वो मुर्दा काफी देर तक मेरी कार का पीछा करता रहा, लेकिन मैं तब तक नहीं रुका जब तक कि मैं अपने घर नहीं पहुंच गया। घर पहुंचकर मैंने किसी तरह वहां एक रात बिताई और फिर अगले ही दिन वहां से अपना सारा सामान समेटकर मैं एक दूसरे इलाके में उस शमशान घाट से बेहद दूर एक नए घर पर शिफ्ट होने के लिए निकल पड़ा। जाते हुए जब मैं उस शमशान घाट के सामने से निकला तो मैं ये देखकर हैरान रह गया कि रात में जो चिता मैंने जलते हुए देखी थी, अब वहां उसका नामो निशान नहीं था। फिर बाद में मुझे पता चला कि उस शमशान घाट में आज भी कई आत्माएं भटक रही हैं, जिनकी चिताएं अपने आप ही उस शमशान घाट में जल उठती हैं और जो उन चिताओं को जलता हुआ देख लेता है तो वो अधजले मुर्दे उसके पीछे पड़ जाते हैं।
इस घटना के बाद यकीनन मुझे भूत प्रेतों के अस्तित्व पर विश्वास हो गया। आज भी इस घटना को याद करके मैं सहम जाता हूँ। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम रूपेश वर्मा है। आज जो घटना मैं आपको बताने वाला हूँ, ये सब मेरी बहन के साथ हुआ था। दरअसल तब मेरी बहन बहुत छोटी थी और अपने ननिहाल में रहा करती थी। मेरी नानी का घर पहाड़ी इलाके में है और वहाँ के लोग मानते हैं कि उन पहाड़ियों में कोई भयानक दैत्य रहता है जो कि रात के वक्त लोगों का शिकार करता है। इसलिए वहाँ के लोग रात होते ही अपने घरों की खिड़की दरवाजे बंद कर लेते हैं। लेकिन मेरी बहन को तब इन सब बातों की इतनी समझ नहीं थी। वो कई बार रात में घर से बाहर खेलने चली जाती थी। नानी और बाकी घर वाले उसे बहुत डांटते भी थे। ऐसे ही एक रात जब सब सो रहे थे, तब मेरी बहन घर की बालकनी के पास खड़ी बाहर देख रही थी। तभी उसने घर के बाहर एक अजीब से लाल आंखों वाले जीव को देखा। वो जीव बहुत ही लंबा और तगड़ा था। उसे देख मेरी बहन भागकर कमरे में वापस चली गई, मगर उसने ये बात किसी को नहीं बताई। फिर कुछ दिन बाद एक दिन मेरी बहन घर के बाहर एक कुत्ते के बच्चे के साथ खेल रही थी। तभी उसे पीछे से किसी के गुर्राने की आवाज़ सुनाई दी। वो जैसे ही पीछे पलटी तो उसकी चीख निकल पड़ी। दरअसल वो भयानक क्रिएचर मेरी बहन के ठीक पीछे खड़ा था। मेरी बहन भाग पाती कि तभी उस अजीबोगरीब जीव ने मेरी बहन की गर्दन पकड़ी और उसे घसीटता हुआ पहाड़ी की तरफ ले जाने लगा। मेरी बहन जोर जोर से चीखने चिल्लाने लगी। उसकी चीखें सुनकर हम सब और आसपास के लोग भी जाग गए और सभी घरों से बाहर आ गए। तो सबने उस भयानक जीव को मेरी बहन को ले जाते हुए देखा। लिहाजन हम सब तेजी से उस जीव की तरफ भागे, मगर वो जीव पल भर में ही हमारी आंखों से ओझल हो गया। हमने उसे पहाड़ी की तरफ जाते हुए देखा था, तो हम सब उसी तरफ लाठी, डंडे और आग से जलती मसाले लेकर भागने लगे। मगर काफी ढूंढने पर भी हमें वो जीव और हमारी बहन नजर नहीं आई। रोते गिड़गिड़ाते हुए हम वापस लौटने लगे, लेकिन तभी एक बार फिर मेरी बहन की चीख पहाड़ी के दूसरे छोर की तरफ सुनाई दी। हम सब तेजी से उसी तरफ भागे। काफी मशक्कत से हम उस पहाड़ी पर चढ़े तो हमें झाड़ियों के बीच मेरी बहन अधमरी हालत में खून से लथपथ पड़ी मिली। वो दर्द से कराह रही थी।
वो जीव हमें आसपास कहीं दिखाई नहीं दिया। खैर, तसल्ली तो हमें इस बात की थी कि हमने किसी तरह मेरी बहन को बचा लिया था, मगर मेरी बहन की हालत बहुत नाजुक थी। रात में कोई हॉस्पिटल भी हमें नहीं मिलने वाला था। दर्द से कराहते हुए मेरी बहन बेहोश हो चुकी थी। रात में ही गांव के हकीम ने उसका इलाज शुरू किया, मगर बदकिस्मती से हम उसे बचा नहीं पाए। सुबह होने से पहले ही मेरी बहन की मौत हो गई। मेरी बहन का अंतिम संस्कार करके कुछ ही दिनों में हमने गांव छोड़ दिया और शहर में आकर बस गए। हम सब अब खुश हैं। दुख तो बस इसी बात का है कि शहर आने का फैसला हमने पहले ले लिया होता तो आज मेरी बहन जिंदा होती, मगर कहते हैं कि होनी को कोई टाल नहीं सकता। तो दोस्तों, ये थी मेरी बहन के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम अर्णव है। आज मैं आपको जो घटना बताने जा रहा हूँ ये सब मेरे चाचा के साथ हुआ था। दरअसल उस रात मेरे चाचा खेत में काम कर रहे थे। ये घटना काफ़ी पुरानी है। उस ज़माने में मोबाइल टीवी नहीं होते थे। ज़्यादातर किसान खेतों पर ही काम करके वहीं सो जाते थे। मेरे चाचा ने भी खेत के पास मचाना बना रखा था। खेत में काम करने के बाद चाचा फावड़ा किनारे रखकर मचाने पर चढ़ गए। मचाने पर बैठकर चाचा सिगरेट के कस लेने लगे। चाचा सिगरेट पी ही रहे थे कि तभी उन्हें झाड़ियों के पास गहरे अंधेरे में दो लाल आंखें चमकती दिखी। चाचा को लगा कि शायद कोई जानवर होगा, मगर अजीब बात तो ये थी कि वो जो कुछ भी था अब धीरे धीरे चाचा के करीब आता जा रहा था। मचाने की तरफ उसे आता देख चाचा सतर्क होकर बैठ गए और जोर जोर से चिल्लाकर कहने लगे कि कौन है वहां, मगर कोई जवाब नहीं आया। चाचा को लगा कि शायद कोई उनके साथ मजाक कर रहा है, तो वो मचाने से नीचे उतरने लगे, मगर इतने में ही वो साया मचाने के ठीक सामने आ गया और तब उस खबीस का चेहरा देखकर चाचा के तो होश उड़ गए। उस खबीस की आंखें लाल सुरख थी और चेहरे का मांस सड़ चुका था। उस खौफनाक खबीस को देखकर चाचा की बहुत ही बुरी हालत हो गई थी और वो कुछ सोच समझ पाते कि तभी उस खबीस ने उनकी गर्दन पकड़ ली और उन्हें घसीटकर वो खबीस जंगल की तरफ ले जाने लगा। चाचा ने बड़ी हिम्मत जुटाकर उससे पूछा कि मेरी गलती क्या है, मुझे छोड़ दो और जाने दो। चाचा की बात सुनकर उस खबीस ने उन्हें हवा में ऊपर उठा दिया और भारी आवाज में बोला कि तुझे सिगरेट पीने से पहले सोचना चाहिए था कि तू इस वक्त खबीस के इलाके में है। चल मैं तुझे छोड़ दूंगा, मगर बदले में तुझे मुझे सिगरेट देनी पड़ेगी। खबीस की बात सुनकर चाचा ने डरते हुए उसे सिगरेट का बंडल दे दिया। सिगरेट लेते ही उस खबीस ने चाचा को दूर फेंक दिया और वहां से गायब हो गया। खबीस के जाते ही चाचा की मानो जान वापस आ गई थी। वो बिना वक्त गंवाए तेजी से घर की तरफ भागे और घर पहुंचकर ही उन्होंने चैन की सांस ली। तो दोस्तों ये थी मेरे चाचा के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कहानियाँ। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानियाँ ज़रूर पसंद आई होंगी। ऐसी ही सच्ची और मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए अभी Subscribe करें Bloody Sunday इस यूट्यूब चैनल को और सुनते रहिए बेहद ही खौफनाक और सच्ची Darawani kahaniyan. Take care.